ओम नमस्षिवाय अब चलते हैं हम सिव पुरान के विद्धेश्वर सहिता की ओर पहला अध्याय पाप नासक साधनों के विशे में प्रश्न जो आदि से लेकर अंत में है नित्य मंगल में है जो आत्मा के स्वरूप को प्रकासित करने वाला है जिनके पांच मुख है और जो खेल खेल में जगत की रचना पालन और साहार तथा अनुग्रह एवं तिरो भाव रूप पांच प्रबल कर्म करते हैं उन सर्व स्रेश्ट अजर अमर उमापती भगवान संकर का मैं मन ही मन चिंतन करता हूं व्यास जी कहते हैं धर्म का महान छेत्र जहां गंगा यमुना का संगम है उस पुर्णय में प्रयाग जो ब्रह्म लोग का मार्ग है वहां एक बार महातेजस्वी महाभाग महत्मा मुन्यों ने विसाल यग्य का आयोजन किया उस ज्ञान यग्य का समाचार सुनकर पौरानिक सिरूमनी व्यास जी के सिष्य सूच जी वहां मुन्यों की दर् कार किया तथा उनकी इस्तुति करते हुए हाद जोड कर उनसे कहा थे सरवग्य विद्वान रोम हरसन जी आप बड़े भाग्य साली हैं आपने स्वयम व्यास जी के मुख से पुरान की विद्या प्राप्त की है आप आश्चर्य स्वरूप कथाओं का भंडार हैं आप भू सन हुए आपका यहां आना निरठक नहीं हो सकता आप कल्यान कारी हैं उत्तम बुद्धिवाले सूद जी यदि आपका अनुग्रह हो तो गोपनिय होने पर आप सुभा सुफतत्व का वर्णन करें जिससे हमारी त्रिप्ति नहीं होती और उसे सुनने की इच्छा ऐसी ही र दूराचार में फस जाएंगे दूसरों की बुराइई करेंगे पराई इस्तिवों के प्रतियासक्त होंगे हिन्सा करेंगे मूर्ख नास्तिक और पसुबुद्धि हो जाएंगे सूद जी कल्यूग में वेध प्रतिपादन वण आश्रम व्यवस्ता नस्ट हो जाएगी प् अपने धर्मों के आचरण का परित्याग कर विपरीत आचरण करने में सुख प्राप्त करेंगे। इस सामाजिक वन्ड संकर्ता से लोगों का पतन हो जाएगा। परिवार तूट जाएंगे। समाज बिखर जाएगा। प्राकृतिक आपदाओं से जगो जगो लोगों की मृत्यु होगी। धन का छे होगा। स्वार्थ और लोप की प्रवर्ति बढ़ जाएगी। ब्रहमन लोभी हो जाएंगे। और वेद बेचकर धन प्राप्त करेंगे। मद से मोहित होकर दूसरों को ठगेंगे। पूजा पाठ नहीं करेंगे। और ब्रहम्य ग्यान से सुन्य हो जाएंगे। छत्रिय अपने धर्म को त्याग कर कुसंगी, पापी और व्याभिचारी हो जाएंगे। सौर्य से रहिक हो वे सुद्रों जैसा व्यवहार करेंगे और काम के अधीन हो जाएंगे। वैश्य धर्म से विमुक हो, संसकार भष्ट होकर, कुमारगी धनो पारजन परायन होकर नाप तॉल में ध्यान लगाएंगे। शुद्र अपना धर्म कर्म छोड़कर अच्छी वेसबूसा में सुसोबित हो व्यर्थ गूमेंगे। वे कुटिल और इशालू होकर अपने धर्म के प्रतिकूल हो जाएंगे। कुकर्मी और विवाद करने वाले होंगे। वे स्वयम को कुलीन मानकर सभी धर्मों और वर्णों में विवहा करेंगे। इस तरियां सदाचार से विमुख हो जाएंगी। वे अपने पती का अपमान करेंगी। और सास ससुर से लड़ेंगी। मलीन भूजन करेंगी। उनका शील स्वभाव बहुत बुरा होगा। सूद जी इस तरह जिनकी बुद्धी नश्ट हो गई है। और जिनोंने अपने धर्म का त्याग कर दिया है। ऐसे लोग लोग पर लोग में उत्तम गति को कैसे प्राप्थ होंगे। इस चिंता से हम सभी व्याकुल हैं। परोपकार के समान कोई धर्म नहीं है। इस धर्म का पालन करने वाला दूसरों को सुखी करता हुआ। स्वयम भी प्रशंता का अनुभव करता है। यह भावना यदि निसकाम हो तो करता का हिडए सुध करते हुए उसे परमगति प्रदान करती है। हे महामुने आप समस्त सिध्धांतों के ग्याता ही। क्रिपा कर कोई ऐसा उपाय बताईए जिस से इन सबके पापों का तदकाल नास हो जाए। व्यास जी कहते हैं उन स्रेष्ट मुनियों की यह बात सुनकर सुध जी मन ही मन परम स्रेष्ट भगवान संकर का इस्मरण करके उनसे इस प्रकार बोले।